Everyone, welcome back to Parcham. I am Pooja. यहाँ पे आप लोगों के लिए एक सीरीज स्टार्ट की है जहाँ पर हम हिस्ट्री को टू द पॉइंट डिस्कस कर रहे हैं, केवल वन लाइनर या जो पॉइंट्स एग्जाम में पूछे गए हैं उन क्वेश्चन पे बेस्ड ही ये पूरा सीरीज आप लोगों के लिए तैयार किया है। इसके पहले चार वीडियो अपलोड हो चुके हैं, ये पांचवा नंबर का वीडियो है जहां पर हम Anglo Maratha war के ऊपर डिस्कशन करेंगे। तो बेसिकली यहाँ पर तीन Anglo Maratha war होती हैं जिनके ऊपर हमें डिस्कशन करना है। फर्स्ट Anglo Maratha war का जो समय है वो 1775 से लेकर 1782 तक का समय है, 1775 से 1782 का समय है। और फिर 20 साल के बाद अगली लड़ाई होना शुरू होती है 1803 से 1805 एंड देन 1817 से 1818। ठीक है, तो ये कुछ लड़ाइयाँ यहाँ पर होती हैं जिन्हें हम Anglo Maratha war कहते हैं। अब सबसे पहला दिमाग में आपको क्वेश्चन बन रहा होगा, क्या मैडम ये जो आप टॉपिक पढ़ा रही हैं क्या ये एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, क्या यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं जो हमें इस टॉपिक को पढ़ना है? तो मैं बोलूँगी बिल्कुल, मैंने एनालिसिस किया, पिछले पाँच साल के क्वेश्चन पेपर यहाँ पे CGL के हमने देखे और वहाँ से कुछ क्वेश्चंस मैंने निकाले हैं, तो वो हम देख लेते हैं कि कैसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं। तो आपको वीडियो के स्टार्टिंग में भी क्वेश्चन मिलेंगे, वीडियो के एंड में भी क्वेश्चन मिलेंगे, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखना है। यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट ट्रिटी साइन हुई हैं, इंपॉर्टेंट बैटल लड़ी गई हैं और उस समय कौन राजा था या फिर कौन गवर्नर था, वो सारी बातें आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। हालांकि गवर्नर के लिए मैं आपको बता चुकी हूँ कि मैंने एक अलग से सेपरेट सीरीज बनाई हुई है गवर्नर्स पे, क्योंकि गवर्नर्स एग्जाम में क्वेश्चन अलग से पूछे जाते हैं कि परमानेंट सेटलमेंट किसने शुरू किया, सब्सिडी अलायंस कौन लेकर आया, या फिर फर्स्ट Anglo Maratha war के समय भारत का गवर्नर कौन था, एटसेट्रा। ऐसे क्वेश्चन आप लोग ने एग्जाम में देखे भी होंगे। तो उसके लिए एक सेपरेट सीरीज है, उस सीरीज में आपको हमारा जो पहले बंगाल का गवर्नर था, फिर गवर्नर जनरल था, गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया, इसके अलावा वाइसराय ऑफ इंडिया, वो सारे वीडियोस वहाँ पे अलग से बनाए हैं। एक एक करके आप उन वीडियो को 1.5 जो आपकी स्पीड है उस पर सेट करके फटाफट से देख लीजिएगा, निपटा लीजिएगा। ठीक है, तो जिससे एटलीस्ट आपको पता होगा कि कौन सा टेन्योर चल रहा है और उनके समय पे कौन से इवेंट हो रहे हैं। ठीक है, सबसे पहली बात आज के यहाँ पे क्वेश्चंस देखते हैं। तो देखिएगा, ये क्वेश्चन आपको SSC CGL में पूछा गया था। The first complete census taken in India is in the year. तो पहली जो जनगणना हुई थी भारत में, कंप्लीट जनगणना जो हुई थी वो किसके समय हुई थी या कब हुई थी? तो 1881 में हुई थी, 1881 में हुई थी। ठीक है ना, पहली जनगणना जो है वो आपको पता है, जो कंप्लीट जनगणना है वो कब हुई थी? 1881 में हुई थी। और फिर हर 10 साल बाद हमारे देश में जो है वो सेंसस होने लगा, जनगणना होने लगी। मैंने आपको लॉर्ड रिपिन के बारे में भी बताया है और लॉर्ड मेयो के बारे में भी बताया है, ये सारे वीडियो आपको वहां पर मिल जाएंगे। ठीक है, देखिए डायरेक्टली क्वेश्चन ऐसा बनता है।
अगला क्वेश्चन है, in which of the following year was the treaty of Salbai sign? Treaty of Salbai कब साइन की गई थी? तो आपको पहले तो ये पता होना चाहिए कि जब first Anglo Maratha war and हुआ था, जब फर्स्ट Anglo Maratha war खत्म हुआ था तो उसका खत्म कैसे हुआ था वो वॉर? ट्रीटी ऑफ सालबाई से हुआ था। तो अगर आपको पहले नंबर का जो Anglo Maratha war है उसका समय अगर आपको याद है, मैंने बताया ना 1775 से 1782, ये बताया आपको स्टार्टिंग में ही कि पहला Anglo Maratha war जो है वो 1775 से 1782 के बीच में हुआ था। और पहला जो Anglo Maratha war था उसका एंड कैसे हुआ? तो ट्रीटी ऑफ सालबाई से हुआ, सालबाई की संधि से। तो सालबाई की संधि कब हुई होगी? 1782 में हुई होगी। तो सालबाई की संधि 1782 में हुई, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन ऐसा भी बन सकता है कि जब ये ट्रीटी ऑफ सालबाई साइन हो रही थी या फिर पहला Anglo Maratha war किसके समय हुआ था, तो वॉरेन हेस्टिंग। उस समय जो हमारे गवर्नर थे ना, उनका नाम था वॉरेन हेस्टिंग। तो वॉरेन हेस्टिंग के समय पहला बैटल लड़ा गया था, ठीक है। तो वॉरेन हेस्टिंग का सेपरेट वीडियो आप देख लेना। तो ऐसे कोई भी क्वेश्चन यहाँ पे ट्रिटी से रिलेटेड, गवर्नर से रिलेटेड, उस समय राजा कौन था उससे रिलेटेड, या पेशवा कौन था उस समय, उससे रिलेटेड क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है। ये किसी व्यक्ति का, किसी बच्चे का ये रिजल्ट रहा होगा, मतलब आंसर की रही होगी, तो उसने ऑप्शन टू सेलेक्ट किया था, लेकिन सही ऑप्शन क्या है? ऑप्शन फोर है। 1782 में ट्रीटी ऑफ सालबाई साइन की गई थी। 1769 कैसे हो ही नहीं सकता, जब बैटल ही शुरू नहीं हुआ तो ट्रिटी कैसे साइन हो सकती है। तो आपको एक थोड़ा सा भी सीक्वेंस अगर याद होगा ना तो आप आसानी से इन क्वेश्चंस के आंसर कर पाओगे। क्लियर है? तो आपको ये वाला जो टेबल है थोड़ा सा याद रखना है कि पहली जो बैटल है वो 1775 से 1782 और इसी में आपको हो रही है ट्रीटी ऑफ सालबाई। इसी के बीच आपकी ट्रीटी ऑफ सालबाई 1782 में साइन हो रही है। फिर अगला जो आपका बैटल हो रहा है वो 1803 से 1805 के बीच में हो रहा है और ये वेलिजेली का समय है। वेलिजेली सब्सिडी अलायंस, सहायक संधि याद आया, मैंने आपको सिखाया है वेलिजेली वाले लेक्चर में। तो सहायक संधि या आपका सब्सिडरी अलायंस, तो ये सेकंड नंबर का बैटल उस समय हो रहा है, हम इसको चर्चा करेंगे। और थर्ड बैटल जो है वो 1817 से 1818 के बीच में हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर सेकेंड नंबर का जब बैटल हम डिस्कस करेंगे तो हम ट्रीटी ऑफ भसीन के बारे में चर्चा करेंगे। 1802 में ट्रीटी ऑफ भसीन साइन होती है, उस पर हम चर्चा करेंगे। और यहाँ पर ट्रीटी ऑफ पूना साइन होती है, यहाँ पर साइन होती है ट्रीटी ऑफ पूना। क्लियर है? तो मैंने आपको बता दिया treaty of Salbai, treaty of Bassein और ट्रीटी ऑफ पूना, ठीक है। ये उस समय की ट्रिटी है जब बैटल शुरू हो रही है या फिर बैटल खत्म हो रही है। जैसे कि ट्रीटी ऑफ सालबाई कब हो रही है? जब बैटल खत्म हो रही है। और ट्रीटी ऑफ भसीन कब हो रही है? जब बैटल शुरू हो रही है। तो थोड़ा सा आप अटेंटिव होके पढ़िए और सीक्वेंस थोड़ा सा याद रखिए, बाकी सारा मुझ पे छोड़ दीजिए, मैं बहुत अच्छे से आपको तीनों बैटल समझा देती हूँ।
इतनी चीजें क्लियर है तो क्वेश्चन भी आपको क्लियर हो चुके होंगे कैसे क्वेश्चन एग्जाम में बनते हैं। अगला क्वेश्चन जैसे कि पूछा गया था, which of the following pair is associated with the taxation system of Marathas. तो मराठा कौन से टैक्सेशन सिस्टम को फॉलो करते थे? तो आप लोगों ने सुना होगा कि मराठा लोग जो थे वो चौथ और सरदेशमुखी वसूला करते थे और बोलते थे कि हम आपकी टेरिटरी को, आपके गांव को प्रोटेक्ट करेंगे, है ना, आप अगर चौथ और सरदेशमुखी देंगे। तो चौथ और सरदेशमुखी टैक्सेशन सिस्टम था मराठास का। तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, इतनी चीजें, option number second is the right answer. तो आई थिंक ये सारे क्वेश्चन आपको स्क्रीनशॉट के फॉर्म में इसलिए लगाए हैं मैंने, हो सकता है फॉन्ट साइज इससे बड़ा हो नहीं रहा था, स्क्रीनशॉट इसलिए लगाए हैं मैंने जिससे आपको पता चल सके कि मेरे मनगढ़ंत कहानियां नहीं है, ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम में बने हुए हैं, इसलिए हम इस पर्टिकुलर टॉपिक को पढ़ रहे हैं। ठीक है, तो इसलिए मैं बोल रही हूँ कि क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चन आपको पता चल चुके हैं, तो आप लोग कॉपी पेन लेकर बैठिएगा, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको लगते हैं वो आप नोट डाउन करते जाइए, अदरवाइज इसकी जो PDF होगी वो हमारे वेबसाइट पे तो मिल ही जाएगी। और इसके पहले के जो चार वीडियो है नहीं देखे हैं तो उनको भी देख लो, उसमें भी काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने वन लाइनर के फॉर्म में कवर किए हैं। और आप लोगों के सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है, अगर आप लोग सपोर्ट करेंगे तो ही ये सीरीज़ कंटिन्यू रह पाएगी, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स के बीच में शेयर कीजिए जिनके SSC, CGL का पेपर है, एमटीएस का पेपर है या फिर कोई स्टेट एग्जाम का पेपर है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं अब सारी कहानी। तो हमें ये कहानी ये यहाँ से नहीं देखनी, इसको भूल जाओ, इतना ऊपर का हिस्सा फिलहाल के लिए भूल जाओ, हम इसको फिर कभी देखेंगे। अभी फिलहाल हम यहाँ से शुरू करते हैं बालाजी बाजीराव से। आप लोगों को मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगी जहाँ पे मैं बैटल ऑफ पानीपत, पानीपत का फर्स्ट बैटल, सेकेंड बैटल और थर्ड बैटल के ऊपर चर्चा करूंगी। फिलहाल हम आते हैं डायरेक्टली पानीपत के थर्ड बैटल के ऊपर। हम सभी को पता है कि पानीपत का थर्ड बैटल 1761 में होता है, जिसमें मराठाओं की हार होती है और उस समय जो पेशवा होते हैं वो बालाजी बाजीराव होते हैं। ठीक है, और ये हार इतनी खतरनाक होती है तो कुछ इतिहासकारों का कहना है कि बालाजी बाजीराव इस हार को बर्दाश्त नहीं कर पाते कि हम इतने बुरे तरीके से हार गए, और कई सारे मराठा सरदारों की डेथ भी हो जाती है और उनमें से एक उनके बेटे भी होते हैं विश्वास राव। विश्वास राव जो उनके बेटे हैं उसकी उनकी भी डेथ हो जाती है, वो भी शहीद हो जाते हैं। तो उस पूरे सदमे को वो बर्दाश्त नहीं कर पाते और छः महीने बाद पानीपत के बैटल के बाद, थर्ड बैटल ऑफ पानीपत के बाद बालाजी बाजीराव की भी डेथ हो जाती है। तो जब ऐसा केस बनता है तो क्या होता है, समस्या आती है कि अगला पेशवा कौन बनेगा, क्योंकि बालाजी बाजीराव का निधन हो गया है। अब अगला पेशवा कौन बनेगा, तो पेशवा के अगर आप उम्मीदवार देखेंगे तो पेशवा के आपको दो उम्मीदवार यहाँ पर देखने को मिलेंगे। कौन कौन है वो दो उम्मीदवार, दो कैंडिडेट कौन है जो अगले पेशवा बन सकते हैं? तो पहले हैं बालाजी बाजीराव के बेटे, इनके सन जिनका नाम है माधव राव, और दूसरे हैं इनके भाई, इनके भाई ब्रदर, राघोबा या रघुराम राव। रघुराम राव को ही आप राघोबा भी बोलते हैं, कई सारी बुक में राघोबा लिखा होगा तो राघोबा मतलब रघुराम राव। ठीक है, तो यहाँ पे बालाजी बाजीराव की डेथ के बाद दो कैंडिडेट हैं जो अगले पेशवा बनना चाहते हैं, एक है माधव राव और एक है रघुराम राव। ठीक है, एक सन है और एक ब्रदर है। इतनी चीजें क्लियर हो गई हैं। आगे की कहानी थोड़ी देर में समझाती हूँ। यहाँ पर देखिएगा माधव राव का एक भाई और है जिसका नाम है नारायण राव, और नारायण राव का जो बेटा है वो है माधव नारायण राव। ठीक है, ये भी सीक्वेंस थोड़ा सा याद रखना, अभी इसकी जरूरत हमको पड़ेगी। आइए हम देख लेते हैं। जैसे कि मैंने कहा कि थर्ड बैटल ऑफ पानीपत होता है। थर्ड बैटल ऑफ पानीपत में बहुत बुरी तरीके से मराठाओं की हार होती है और उसमें उसके बाद यहाँ पर देखेंगे विश्वास राव जो कि पेशवा बालाजी बाजीराव के बेटे हैं और उसके उनके दो भाई हैं जिनका नाम है कृष्णा राव और सदाशिव राव भाऊ। ठीक है, तो इनकी भी डेथ हो जाती है, तो ये सदमा बर्दाश्त नहीं कर पाते और छह महीने बाद ही बैटल ऑफ पानीपत के पेशवा बाजीराव बालाजी बाजीराव का भी निधन हो जाता है। तो अब दो कैंडिडेट होते हैं, एक माधव राव होते हैं और एक रघुराव रघुनाथ राव या राघोबा होते हैं जिन्हें पेशवा बनना होता है। ये कहानी मैंने आपको समझा चुकी है। ठीक है, इतनी चीजें। तो अब यहाँ पे देखिए, तो अगला जो पेशवा बना दिया जाता है वो पेशवा बनाया जाता है पेशवा माधव राव को। अगला पेशवा जो बालाजी बाजीराव के बेटे होते हैं पेशवा माधवराव, उनको बना दिया जाता है। और ये बात राघोबा को बिल्कुल पसंद नहीं आती कि मेरे होते हुए एक सत्रह साल के लड़के को, मात्र ही सेवनटीन ईयर्स के होते हैं जब उनको पेशवा बनाया जाता है, एक सत्रह साल के लड़के को कैसे पेशवा बना दिया मेरे होते हुए। तो ये बात राघोबा को बिल्कुल पसंद नहीं आती और राघोबा जो है वो षड्यंत्र करना शुरू कर देते हैं कि कैसे भी माधवराव को हटाया जाए। और माधवराव जो होते हैं ना पेशवा, एक बहुत बहुत ही योग्य, बहुत ही होनहार, बहुत ही इंटेलिजेंट और बहुत ही स्ट्रांग पेशवा होते हैं। और जब पेशवा माधवराव बनते हैं ना, तो उसके बाद जितना भी मराठा एम्पायर को जितना भी लॉस हुआ था ना पानीपत के बैटल में, तो लगभग दस सालों में वो पूरा का पूरा रिकवर कर लेते हैं वापस से। जो मराठा एम्पायर होता है वो बहुत स्ट्रांग हो जाता है। और मराठा एम्पायर के जो भी चीफ होते हैं सरदार, जैसे कि होलकर है, सिंधिया है, भोसले हैं, गायकवाड़ है, ये सब भी बड़े स्ट्रांग हो जाते हैं। तो पूरा मराठा एम्पायर जो है वो बहुत रिच हो जाता है, स्ट्रांग हो जाता है, संपन्न हो जाता है। बट बट होता क्या है, पेशवा माधवराव को होती है टीबी, जिसको आप ट्यूबरक्लोसिस भी कहते हैं, क्षय रोग, उसके कारण पेशवा माधवराव का निधन हो जाता है, इनकी डेथ हो जाती है। ऐसा इतिहासकार कहते हैं जितना नुकसान पानीपत के बैटल में मराठाओं को नहीं हुआ, उससे ज्यादा नुकसान पेशवा माधवराव की असमय, असमय उनकी जो मृत्यु हो गई, उनकी जो डेथ हो गई ना बहुत जल्दी, बहुत कम एज में, उससे मराठा एम्पायर तहस नहस होकर रख गया। क्योंकि पेशवा माधवराव के बाद इतना योग्य कोई शासक या इतना कोई पेशवा नहीं था जो इतने बड़े मराठा एम्पायर को एक साथ लेकर चल सके, होल्ड करके रख सके। ठीक है, तो यहाँ पे क्या देखा हमने कि पेशवा माधवराव जी की कुछ समय बाद जो है वो टीबी के कारण डेथ हो जाती है।
अब राघोबा को लग रहा है भाई ये तो निकल लिया है। अच्छा, यहाँ पे एक छोटी सी चीज और बताना भूल गई मैं कि पेशवा माधव राव जब पेशवा बनते हैं तो रघुनाथ राव भी बहुत सारी कॉन्स्पिरेसी रचते हैं कि कैसे भी इनको हटाया जाए। तो पेशवा माधव राव क्या करते हैं, इनको हाउस अरेस्ट करा देते हैं। इनको क्या करा देते हैं, हाउस अरेस्ट करा देते हैं कि आप भाई घर में ही रहो, चुपचाप रहो और कोई भी कॉन्स्पिरेसी नहीं करो। तो यहाँ पे माधव राव जो होते हैं हाउस अरेस्ट करा देते हैं राघोबा को। और माधव राव की डेथ के बाद, माधव राव की डेथ के बाद इनके जो भाई होते हैं माधव राव के, अभी हमने फोटो में दिखाया था ना नारायण राव, तो अगले जो पेशवा बनते हैं वो नारायण राव बनते हैं। और नारायण राव इतने योग्य शासक होते नहीं हैं, वो ना ही स्ट्रांग होते हैं और ना ही एक कैपेबल रूलर होते हैं कि जो इतनी बड़ी मराठा एम्पायर को संभाल सके। और मराठा एम्पायर यहाँ पर वीक होता हुआ आपको दिखाई देता है। साथ ही साथ नारायण राव क्या करते हैं कि राघोबा को हाउस अरेस्ट से रिलीज कर देते हैं, है ना। सबसे बड़ी गलती यहाँ पे नारायण राव ने क्या करी कि माधव राव ने जब राघोबा को हाउस अरेस्ट कराया था तो उसको उनको हाउस अरेस्ट रहने देना था, लेकिन उनको रिहा कर देते हैं, रिलीज कर देते हैं। तो राघोबा अब रिलीज हो गए, लेकिन इनको तो अभी भी पेशवा बनना है। तो ये क्या करते हैं, राघोबा राघोबा जो है वो पेशवा नारायण राव को मार देते हैं, इनकी हत्या कर देते हैं। तो ये छोटी मोटी बात तो है नहीं कि राघोबा ने पेशवा को मार दिया, पूरे के पूरे मराठा एम्पायर में ये बात फैल गई कि भाई राघोबा ने पेशवा को मार दिया। तो राघोबा पेशवा को मार देते हैं। और अब यहाँ पर देखेंगे आप, अब राघोबा सोच रहे हैं कि अब तो मैं ही पेशवा बनूंगा। राघोबा क्या सोच रहे हैं, अब तो मैं ही पेशवा बनूंगा। ठीक है, उनका सोचना भी सही है, अब तो कोई है नहीं। यही बीच में नारायण राव की जो वाइफ होती है ना, जब नारायण राव की डेथ होती है 1773 में, उस समय जो नारायण राव की वाइफ होती है वो प्रेग्नेंट होती है। और नारायण राव की डेथ के कुछ समय बाद उनका एक बच्चा होता है, एक बेटा होता है, उनका एक बेटा होता है। तो यहाँ पर उस समय एक बहुत ही इम्पोर्टेंट सरदार, एक बहुत ही इम्पोर्टेंट चीफ होते हैं जिनका नाम है नाना फडणवीस। तो नाना फडणवीस और और भी ज़्यादा आपके जो चीफ है और सरदार हैं अलग अलग मराठा के, उन सब मिलके एक बारह लोगों की एक कमेटी बनाते हैं जिसको बारह भाई काउंसिल के नाम से जानते हैं, जिसको हम बारह भाई काउंसिल के नाम से जानते हैं क्योंकि इसमें बारह मेंबर है इसलिए इसको बारह भाई काउंसिल कहते हैं। तो नाना फडणवीस और ये पूरे और ग्यारह जो और मेंबर हैं वो लोग मिलकर डिसाइड करते हैं कि भाई अगला पेशवा तो हम किसको बनाएंगे, नारायण राव का जो बेटा हुआ है ना उसको ही हम अगला पेशवा बनाएंगे, रघुनाथ राव को हम पेशवा नहीं बनाएंगे क्योंकि इसने हमारे पेशवा नारायण राव को मारा है। तो कोई भी रघुनाथ राव को या राघोबा को पेशवा मानने से मतलब एक्सेप्ट नहीं करता, इनकार कर देता है। अच्छा, ये नारायण राव की जो बेटा होता है ना उसका नाम क्या रखा जाता है, सवाई माधव राव, सवाई माधव राव।
माधवराव आपको पता है, है ना, इनका नाम रखा जाता है सवाई माधवराव। इन्हें माधवराव टू के नाम से भी जाना जाता है। सवाई माधवराव भी वही हैं और माधवराव टू भी वही हैं। अब इन्हें पेशवा बनाने की तैयारी में जुट जाता है बारह भाई काउंसिल। और यहाँ पर 40 दिन की मशक्कत के बाद, यहाँ पे 40 दिन का छोटा सा बच्चा वो पेशवा बन जाता है, जिसके बेचारे के खेलने कूदने के दिन है, खेलना कूदना भी क्या अभी सोने के दिन है, आंखें भी नहीं खुली, और 40 दिन का बच्चा यहाँ पर जो है वो पेशवा बन जाता है। एक 40 दिन का बच्चा है और एक है रघुनाथ राव, जिनकी उम्र लगभग 40-45 साल हो चुकी है। इनको अगेन से पेशवा नहीं बनाया और सवाई माधव राव को अगला पेशवा बना दिया। तो रघुनाथ राव जो है बड़े नाराज हो गए कि ऐसे कैसे, ऐसे कैसे, और ये लोग भाग कर, ये भाग कर चले गए कहाँ पर, सूरत। कहाँ भाग कर चले गए ये, भाग, भाग कर चले गए सूरत और ब्रिटिशर से जाके मिल गए। रघुनाथ राव कहाँ चले गए, सूरत चले गए और सूरत जाकर ब्रिटिशर्स से मिल गए और ब्रिटिशर्स से ट्रिटी साइन कर ली, जिसको हम सूरत की ट्रिटी या सूरत की संधि कहते हैं। और बस यही गड़बड़ होकर और यहाँ से शुरू हो जाएगा अब आपका first Anglo Maratha war. Matter समझ में आया? वापस से बताऊं, मैंने बस इतनी कहानी आपको बताई है। मैंने कहा था कि पानीपत का बैटल हो रहा है, थर्ड बैटल। इस थर्ड बैटल में बालाजी बाजीराव की डेथ हार जाते हैं और छः महीने बाद जो है सिक्स मंथ बाद बालाजी बाजीराव की डेथ हो जाती है और उनके एक बेटे विश्वास राव की भी डेथ हो जाती है। फिर उनके अगले बेटे होते हैं माधव राव और उनके भाई होते हैं राघोबा। इन लोग बनना चाहते हैं पेशवा। तो रघुनाथ राव को जो है वो हाउस अरेस्ट करा दिया जाता है, इनको पेशवा नहीं बनाया जाता और पेशवा कौन बन जाते हैं, माधव राव बन जाते हैं। माधव राव जो होते हैं बहुत ही कैपेबल योद्धा होते हैं, बहुत ही कैपेबल रूलर होते हैं और बहुत अच्छे से पूरे के पूरे मराठा एम्पायर को संभाल के रखते हैं। लेकिन बहुत कम एज में 1772 में टीबी के कारण इनकी डेथ हो जाती है। टीबी के कारण जब इनकी डेथ हो जाती है तो माधव राव के भाई होते हैं नारायण राव, इनको पेशवा बनाया जाता है। और ये क्या करते हैं, इन्हें हाउस अरेस्ट से, राघोबा को हाउस अरेस्ट से रिलीज कर देते हैं। तो राघोबा क्या करते हैं, नारायण राव को मार देते हैं, नारायण राव को मार देते हैं और खुद अब पेशवा बनने की तैयारी में है। लेकिन बार भाग बार भाई काउंसिल जो होती है वो डिसाइड करती है कि नारायण राव के जो 40 दिन का बेटा है माधव नारायण राव या फिर सवाई माधव राव, इसको अगला पेशवा बनाएंगे। तो इनको अगला पेशवा यहाँ पे बना दिया जाता है, इनको माधव नारायण राव को अगला पेशवा बना दिया जाता है। और रघुनाथ राव जो है वो चले जाते हैं सूरत और सूरत में जाके ब्रिटिशर से मिल जाते हैं और अब सूरत की संधि को साइन करेंगे। ठीक है, ठीक है, बार भाई काउंसिल आपको समझ में आ गई होगी। नाना फडणवीस और 11 और मेंबर के साथ मिलके ये पूरा एडमिनिस्ट्रेशन रन करने के लिए बार भाई काउंसिल बनी थी। और क्योंकि 40 दिन का बच्चा है, ऑब्वियस सी बात है, इतने बड़े मराठा एम्पायर को नहीं संभाल पाएगा, तो ये बार भाई काउंसिल ही जो है वो पूरे के पूरे मराठा एम्पायर को रन करने का काम करती थी। ठीक है, इतनी चीज़ें। चलो अगली बात कर लेते हैं। ये सारी कहानी यहाँ पर लिखी हुई है जो भी मैंने आपको बताई है। अब बात करते हैं यहाँ पर ये जो फ्रस्ट्रेटेड रघुनाथ राव है ये कहाँ चले गए हैं? ये चले गए हैं बॉम्बे और सूरत, और वहाँ पे जाके अंग्रेजों के साथ ट्रिटी ऑफ सूरत को साइन करते हैं और उसके बाद ही यहाँ से फर्स्ट Anglo Maratha War की शुरुआत होती है। तो क्वेश्चन बनेगा कि पहली Anglo Maratha War की शुरुआत किस संधि से हुई थी? तो फर्स्ट Anglo Maratha War की जो स्टार्टिंग हुई थी वो ट्रिटी ऑफ सूरत से हुई थी, और ट्रिटी ऑफ सूरत जो है वो रघुनाथ राव और ब्रिटिश काउंसिल के साथ साइन की गई थी। मैटर क्लियर? बॉम्बे की ब्रिटिश काउंसिल के साथ यहाँ पे रघुनाथ राव ने ट्रिटी ऑफ सूरत साइन की गई थी। ट्रिटी ऑफ सूरत में क्या-क्या कंडीशंस थी वो मैं बताती हूँ। अब रघुनाथ राव को तो पेशवा बनना है और वो ब्रिटिशर से जाके बोल रहा है आप हमें पेशवा बनाओ। ब्रिटिशर्स बोलते हैं ठीक है कोई दिक्कत नहीं, हम आपको पेशवा बनवा देते हैं, बदले में हमें क्या मिलेगा? ऑब्वियसली बात है फ्री में तो ब्रिटिशर्स काम करते नहीं थे। तो रघुनाथ ना-, अ, राव ने कहा कि हम आपको क्या करेंगे, जो सालसेत और भसीन का रीजन है, सालसेत मतलब जो आपका यहाँ पे थाना बॉम्बे का रीजन है वो सालसेत कहलाता है, सालते, सालसेत और भसीन का रीजन हम आपको देंगे, सालसेत और भसीन का रीजन हम आपको देंगे। इसके अलावा सूरत और भरूच का जो रीजन है वहां पर भी हम आपको रिवेन्यू शेयर करेंगे, उसका भी रिवेन्यू आपके साथ शेयर करेंगे, बस आप हमें क्या कर दो, हमें अगला पेशवा बना दो। तो यहाँ पे ब्रिटिशर्स कहते हैं ठीक है ये लो 2500 सोल्जर्स की हमारी सेना ले लो और जाओ लड़ाई करो और पेशवा बन जाओ। समझ में आया ट्रिटी ऑफ सूरत में कौन-कौन सी कंडीशन थी? तो ट्रिटी ऑफ सूरत जो है वो राघोबा और बॉम्बे काउंसिल, ब्रिटिशर्स बॉम्बे काउंसिल के बीच में हुई थी। यहीं से फर्स्ट Anglo Maratha War की शुरुआत होती है। इस ट्रिटी में राघोबा जो होते हैं वो पेशवा बनना चाहते हैं और बदले में 2500 सोल्जर्स यहाँ पे आर्मी जो है वो ब्रिटिशर्स राघोबा को देते हैं और राघोबा बदले में सालसेत और भसीन का रीजन देते हैं। उसके अलावा जो आपका सूरत और भरूच का रीजन है वहां पे रेवेन्यू शेयर करने का भी रघुनाथ राव ब्रिटिशर्स को बोलते हैं। ठीक है, ये ट्रिटी साइन हो गई और ट्रिटी साइन होने के बाद इनकी सेना ब्रिटिशर्स के साथ निकल गई लड़ने के लिए, अंग्रेजों से लड़ने के लिए। लेकिन आप सभी को पता है कि यहाँ तक आते आते देखिए जब ट्रिटी ऑफ सूरत साइन हो रही है 1775 में, उस तक, तब तक आते आते रेगुलेटिंग एक्ट, रेगुलेटिंग एक्ट 1773 पास हो चुका है और इस एक्ट के अंतर्गत जो है वो वॉरेन हेस्टिंग है, गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बन चुके हैं, है ना, गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बन चुके हैं। मतलब अब पावर जो है वो बंगाल के पास है और बंगाल के अंदर ही मद्रास और बॉम्बे प्रेसिडेंसी काम कर रही। तो मतलब कोई भी ट्रिटी आप साइन करोगे, कोई प्रपोजल होगा तो वो कहाँ पे जाएगा, बंगाल जाएगा। और बंगाल में जो वॉरेन हेस्टिंग बैठा है जब वो इस बात को अप्रूव करेगा तभी ही ट्रिटी ट्रिटी मानी जाएगी। तो ये जो कॉपी होती है सूरत की ट्रिटी की, सूरत की ट्रिटी की कॉपी बॉम्बे से बंगाल भेजी जाती है, बॉम्बे से बंगाल वॉरेन हेस्टिंग के पास भेजी जाती है, ठीक है। और वॉरेन हेस्टिंग इस ट्रिटी को मानने से मना कर देता है, वॉरेन हेस्टिंग इस ट्रिटी को मानने से मना कर देता है और बोलता है कि भाई कोई लड़ाई आनी होगी, यहाँ पे कोई भी लड़ाई नहीं होगी और हम एक नई ट्रिटी जो है वो मराठाओं के साथ साइन करेंगे, हम एक नई ट्रिटी जो है वो मराठाओं के साथ साइन करेंगे और यहाँ पे कोई भी बैटल नहीं लड़ी जाएगी। मतलब ट्रिटी ऑफ सूरत को वो मानने से बिल्कुल मना कर देता है और एक नई संधि साइन होती है, एक नई ट्रिटी साइन होती है जिसको हम ट्रिटी ऑफ पुरंदर के नाम से जानते हैं। बात समझ में आई? ट्रिटी ऑफ सूरत की जगह अब नई ट्रिटी साइन हो गई है ट्रिटी ऑफ पुरंदर।
ट्रीटी ऑफ पुरंदर में कहा जाता है कि देखो हमको मराठाओं के साथ कोई भी वैर नहीं रखना है, हमें मराठाओं के साथ कोई भी लड़ाई नहीं करनी है। तो हम क्या करते हैं, ये जो सवाई माधव राव है ना, सवाई माधव राव जिनको आपने माधव राव टू कहा है, इनको हम पेशवा मानने तैयार हैं। तो ब्रिटिशर्स ने कहा कि सवाई माधव राव को हम पेशवा मानते हैं, ठीक है, और मराठा एम्पायर जो है, मराठाओं के कोई भी दुश्मन जो है उनका साथ हम नहीं देंगे, इंक्लूडेड रघुनाथ राव। जो भी आपके दुश्मन हैं, आपके एनिमी हैं, हम उनका कोई भी सहयोग नहीं करेंगे, उनका साथ नहीं देंगे, इंक्लूडेड द रघुनाथ राव। ये बात भी यहाँ पर बोल दी जाती है, ठीक है, इस ट्रिटी की कंडीशन मैं आपको बता रही हूँ, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे बोला जाता है कि रघुनाथ राव का क्या करें, तो यहाँ पर मराठा कहते हैं कि राघोबा जैसे भी है, है तो मराठा ही, हम इनका इलाज कर देंगे। हम एक काम करते हैं, राघोबा से बात करते हैं और राघोबा से बोलते हैं कि आप एक काम करो, twenty five hundred rupee, twenty five thousand rupees, sorry, पच्चीस हज़ार रुपये आप हर महीने का पेंशन लो और पेंशन लेके बढ़िया से आप बैठो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, बढ़िया से पेंशन लो और पेंशन लेके बैठो, कोई दिक्कत नहीं है। ये बात यहाँ पर डिसाइड की गई थी। समझ में आया ट्रीटी ऑफ पुरंदर की क्या क्या कंडीशंस थी? पहली कंडीशन कि ब्रिटिशर्स जो भी मराठाओं के एनिमीज हैं, दुश्मन हैं, उनका सहयोग नहीं करेंगे, इंक्लूडेड राघोबा। राघोबा को पच्चीस हज़ार रुपये पेंशन देकर जो है वो भेज दिया जाएगा। सवाई माधव राव को जो है वो नया पेशवा या पेशवा एक्सेप्ट कर लिया जाएगा। ये सारी चीज़ें यहाँ पे बोली गई। और ब्रिटिशर्स ने कहा हमने जो भी रीज़न लिया है वो हम वापस कर दें, तो सालसेत का रीज़न जो है वो मराठाओं को वापस कर दिया गया। सालसेत का जो रीज़न था वो वापस से मराठाओं को दे दिया गया। और यहाँ पे बोला कि यार भसीन तो नहीं दे पाएंगे, लेकिन भसीन जो है वो रह गया था मराठाओं के पास। तो ये चीज़ें ट्रीटी ऑफ पुरंदर में साइन कर ली गई। अब यहाँ पे ट्रीटी ऑफ पुरंदर साइन हो गई, उसके बाद मराठा सोचते हैं यार ये ब्रिटिशर्स होते कौन है, ये हमारा इंटरनल मैटर है कि हमें राघोबा को पेशवा बनाना है नहीं बनाना, हमें उनके साथ फाइट करनी है नहीं करनी है, या हमें हाउस अरेस्ट करना है, या हमें उनके साथ कोई संधि करनी है, या कुछ भी करना है कि उनको पेंशन दे के भेजना है, हमें कुछ भी करना है, ये हमारा मराठाओं का इंटरनल मैटर है। ये ब्रिटिशर्स आखिरकार होते कौन है, ब्रिटिशर्स आखिरकार होते कौन है जो मराठाओं के इंटरनल मैटर में इतना इंटरफेरेंस करने बैठ गए। तो यहाँ पे मराठाओं ने सोचा कि अब हम अपनी पावर को स्ट्रॉन्ग करेंगे, और अपनी पावर को स्ट्रॉन्ग करने के लिए इन्होंने एक फ्रेंडली ट्रिटी साइन कर ली फ्रांसीसीज के साथ, ठीक है। तो यहाँ पे मराठाओं ने क्या किया, एक friendly treaty, friendly treaty sign कर ली किसके साथ, फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ। फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ इन्होंने एक ट्रिटी साइन की और इसमें कहा गया कि आप हमको 2000 सोल्जर्स दो, इसके अलावा जो 10,000 इंडियन सोल्जर्स हैं आप उनको यूरोपियन मेथड से ट्रेन करो, जिससे हमारा एम्पायर भी बहुत स्ट्रांग हो जाए। बदले में वेस्ट का एक पोर्ट हम आपको देते हैं, वेस्ट का एक पोर्ट आप आपको देते हैं जिसमें आप आसानी से ट्रेडिंग कर सको।
बात समझ में आई? क्या किया मराठाओं ने? मराठाओं ने एक फ्रेंडली ट्रीटी साइन की फ्रांसीसीज के साथ। उसमें कहा गया कि आप हमारे दस हज़ार की आर्मी को ट्रेनिंग प्रोवाइड करो और अपने दो हज़ार सोल्जर्स हमको दो, जिससे हम हमारा एम्पायर और स्ट्रांग हो जाए और हम ब्रिटिशर्स के खिलाफ अच्छे से लड़ाई कर सकें। बदले में बेस्ट का एक पोर्ट आपको ट्रेडिंग करने के लिए देते हैं। और ये भनक पहुंच गया किसके पास? ब्रिटिशर्स के पास। और ब्रिटिशर्स कहते हैं यार ये क्या बात हुई, अभी हमने पुरंदर की संधि इन लोगों के साथ साइन की है और इन लोग हमारे ही एनिमी फ्रांसीसीज के साथ जाके मिल गए हैं, उनसे ट्रेनिंग ले रहे हैं, उनके साथ हाथ मिला रहे हैं, संधि कर रहे हैं। भाड़ में गई ये ट्रिटी, डस्टबिन में जाने दो, ये पुरंदर की जो ट्रिटी है इसको डस्टबिन में जाने दो, अब तो हम लड़ाई करेंगे, अब तो हम क्या करेंगे, लड़ाई करेंगे। और यहाँ से अब शुरू हो जाएगा वापस से बैटल, यहाँ से वापस से शुरू हो गई बैटल। तो in 1779 the Maratha defeated English force in a battle of Badgaon. तो यहाँ पे जो ब्रिटिश की आर्मी है वो आती है और यहाँ से सिंधिया वगैरह जो है, महदजी सिंधिया, वो अपनी आर्मी को लेकर आते हैं और यहाँ पर बैटल ऑफ बड़गांव होती है। तो बैटल ऑफ बड़गांव में जो महदजी सिंधिया होते हैं ना, महदजी सिंधिया की जो आर्मी होती है वो पूरे तरीके से ब्रिटिशर्स को घेर लेती है, पूरे तरीके से ब्रिटिशर्स को घेर लेती है और ब्रिटिशर्स बहुत बुरी तरीके से हार जाते हैं। तो बैटल ऑफ बड़गांव में जो है वो मराठाओं की जीत होती है और ब्रिटिश फोर्स यहाँ पर हार जाती है। और ब्रिटिश फोर्स जब यहाँ पर हार जाती है और तो यहाँ पे बोला जाता है ब्रिटिशर्स को कि आप सरेंडर कर दो। ब्रिटिशर्स को क्या बोला जा रहा है, आप सरेंडर कर दो यहाँ पे और जितना हमारा एरिया आपने एक्वायर किया है वो वापस हमको यहाँ पे लौटा दो। तो इस बात से ब्रिटिशर्स को ये बात समझ में आ गई कि पानीपत के बैटल के बाद और माधव राव पेशवा की डेथ के बाद अभी भी मराठा एम्पायर स्ट्रांग है, उसको हराना इतना आसान नहीं है। लेकिन यहाँ पर बैटल ऑफ बड़गांव में जब बोला जाता है कि आप सरेंडर कर दो तो वहां पे वॉरेन हेस्टिंग बैठा हुआ है। वॉरेन हेस्टिंग बोलता है अच्छा बेटा आप हमको सरेंडर करवाओगे, रुको हम अपनी तीन फोर्सेस को भेजते हैं आपके अगेंस्ट, आप हमको सरेंडर कराओगे ना, रुकिए हम अपनी फोर्सेस को आपके अगेंस्ट भेजते हैं। तो यहाँ पे वॉरेन हेस्टिंग जो कि कैलकाटा में बैठा हुआ है वो अपने तीन फोर्सेस को भेजता है। एक को लीड करते हैं कर्नल गोडार्ड, दूसरे को कैप्टन पोफेम और एक है जनरल कैमेक। तो ये तीन फोर्सेस यहाँ पे भेजी जाती है और ये लोग जब फोर्सेस कैलकाटा से निकलती है मराठा रीजन में और उनके टेरिटरी को एक्वायर करते जाती हैं। यहाँ पे देखेंगे कर्नल गोडार्ड ने अहमदाबाद को अहमदाबाद को 1799 में कैप्चर कर लिया। भसीन का जो रीजन था वो 1780 में कैप्चर कर लिया। फिर कैप्टन आपके जो पोपहम थे उन्होंने ग्वालियर को 1780 में कैप्चर कर लिया और फाइनल तो यहाँ पे हो गया कि जनरल कैमेक ने सिंधिया को यहाँ पे डिफीट कर दिया 1781 में, सिंधिया को डिफीट कर दिया। और अब वॉरेन हेस्टिंग ने बोला अब रुक जाओ, अब अब टेरिटरी को हम नहीं एक्वायर करते, अब इन अलग अलग राजाओं के साथ, अलग अलग सरदारों के साथ हम क्या करेंगे, ट्रीटी साइन करेंगे। ठीक है, आइए अब क्या होता है यहाँ पे 1782 में ट्रीटी ऑफ सालबाई साइन होती है। 1782 में ट्रीटी ऑफ सालबाई साइन होती है between the East India Company and the Marathas. ठीक है, ये ट्रीटी ऑफ सालबाई साइन होती है।
अब इस ट्रिटी की क्या कंडीशंस होती हैं वो हम देख लेते हैं। इस ट्रिटी में बोला जाता है कि हम जो माधव नारायण राव है उसको पेशवा बनाते हैं, ठीक है। ये जो रघुनाथ राव है इसको हम जो है वो पेंशन दे के भेजते हैं, लेकिन रघुनाथ राव कहते हैं यार ठीक है हमारी तो उम्र हो चली है, हम ठीक है रिटायर हो जाते हैं और पेंशन ले लेते हैं, लेकिन एक काम कर सकते हो कि मेरा जो बेटा है ना, मेरा जो बेटा है आप उसको जब वो बड़ा हो जाए थोड़ा सा तो आप उसको अपने एडमिनिस्ट्रेशन में, मतलब पेशवा के एडमिनिस्ट्रेशन में शामिल कर लेना, क्योंकि अभी बेचारे की उम्र नहीं हुई है कि वो भी रिटायर हो जाए। मैं तो बूढ़ा हो चला हूँ और मुझे, मैं तो पेशवा भी नहीं बना, कोई दिक्कत नहीं, मैं रिटायरमेंट लेता हूँ, पेंशन लेके आराम से रहूँगा, कोई लड़ाई दंगे अब नहीं करूंगा, लेकिन बदले में बस इतना कर देना, मेरा बेटा जब बड़ा हो जाए तो उसको पेशवा में, पेशवा के एडमिनिस्ट्रेशन में शामिल कर लेना। तो बिल्कुल नाना फडणवीस कहते हैं ओके चलेगा, बड़ा होने दो, हम एडमिनिस्ट्रेशन में उनको शामिल कर लेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से माधव ना, माधव राव नारायण राव को पेशवा बना दिया, रघुनाथ राव को भेज दिया कहाँ पर, पेंशन देके। इसके अलावा यहाँ पे कंपनी ने कंट्रोल ले लिया था आपका सालसेत और एलिफेंटन आइलैंड में। सालसेत और एलिफेंटन आइलैंड में जो है वो कंपनी ने अपना टेक ओवर कर लिया, कंट्रोल ले लिया, और मराठाओं को बोला कि आप गारंटी दो कोई और यूरोपियन कंपनी के साथ, स्पेशली जो फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी है या उनके जो रिप्रेजेंटेटिव हैं उनके साथ आप कोई भी, चाहे वो फ्रेंडली ट्रिटी हो या कोई भी ट्रिटी हो, आप साइन नहीं करेंगे, ठीक है ना। आप हमें प्रोटेक्ट करो, हम आपको प्रोटेक्ट करेंगे, आप पे कोई हमला करेगा तो हम आपकी मदद करेंगे, हम पे कोई हमला करेगा तो आप हमारी मदद करना। इस तरीके से हम शांति से ये ट्रिटी साइन करते हैं, ट्रिटी ऑफ सालबाई। और ट्रिटी ऑफ सालबाई करने के बाद मराठा अंग्रेजों ने पूछा कि आपके रीजन में हम वैसे ही ट्रेडिंग कर सकते हैं तो कि नहीं, मराठाओं ने कहा नहीं नहीं कोई दिक्कत नहीं है, जैसे आप पहले व्यापार करते थे बढ़िया बिंदास होके वैसे ही आप ट्रेडिंग करते रहिए। इस तरीके से यहाँ पे एक पीस ट्रिटी साइन हो जाती है which is treaty of Salbai. और ये ट्रिटी जो है वो बीस सालों तक रहती है और बीस सालों तक अंग्रेजों के बीच में और मराठाओं के बीच में कोई भी बैटल यहाँ पे नहीं लड़ी जाती है, सब कुछ बढ़िया चल रहा होता है। अब 20 साल के बाद ऐसा कौन सा कांड हो गया कि अब सेकंड बैटल लड़ा जा रहा है? आइए हम वो देखते हैं 20 साल के बाद की कहानी। Second Anglo Maratha war 1803 to 1805। अब देखिएगा यहाँ पर देखिएगा चौथे नंबर का एंग्लो मैसूर वॉर खत्म हो चुका है, टीपू सुल्तान मारे गए हैं और टीपू सुल्तान की जो टेरिटरी थी मैसूर उस पर ब्रिटिशर्स को ब्रिटिशर्स ने कब्जा कर लिया, ये बात हमें पता है। अब अगर मराठाओं की बात करते हैं तो मराठाओं के यहाँ पे जो सरदार हैं, मराठाओं में अब जो पेशवा बन चुके हैं, पहले हम पेशवा देख लेते हैं। मराठाओं के अब जो पेशवा बन चुके हैं वो बन चुके हैं यहाँ पे बाजीराव सेकंड। याद आया बाजीराव सेकंड कौन थे? रघुनाथ राव के बेटे, राघोबा के बेटे बाजीराव सेकंड अब ये पेशवा बन चुके हैं। और अभी यहाँ पे आप सभी को पता है कि फाइव यहाँ पर, फाइव यहाँ पर जो थे मराठा कॉन्फिडेंसी थी, है ना। कौन कौन से थे? एक तो आपके इंदौर के होलकर्स थे, यशवंत राव होलकर, फिर पुणे में आपके बाजीराव सेकंड मतलब पेशवा रहा करते थे, गायकवाड़ बड़ौदा के गायकवाड़ थे, सिंधिया कहाँ रहते थे? ग्वालियर में, दौलत राव सिंधिया, और भोसले कहाँ के थे? नागपुर के। तो कौन कौन हो गए? होलकर, भोसले, गायकवाड़ और पुणे के आपके पेशवा और आपके सिंधिया। इस तरीके से पूरा एम्पायर था, मराठा एम्पायर, ठीक है। अब यहाँ पे आगे देखते हैं, अब ये जो आपके सिंधिया हैं, गायकवाड़ हैं, भोसले हैं, ये सब अपने आप को स्ट्रॉन्ग प्रूफ करना चाहते थे, अपने आप को बहुत पावरफुल शो करना चाहते थे, ठीक है। तो इनके बीच में अब षड्यंत्र होने लगे, ये लोग आपस में ही लड़ाई करने लगे। और सबसे बड़ी गड़बड़ी यहाँ पे ये हुई कि बाजीराव जो सेकंड था ना, वो बहुत ही अयोग्य राजा था, अयोग्य रूलर था, और वो क्या करता था, इन ये जो आपके पेशवा हैं, गायकवाड़ है, सिंधिया हैं, इनको आपस में भिड़ाने का काम, इनको आपस में लड़ाने का काम ये करता था। कौन? बाजीराव सेकंड। तो बाजीराव सेकंड ने किसका साथ दिया? सिंधिया का। बेसिकली सिंधिया अपनी सुप्रीमेसी दिखाना चाहते थे कि हम बड़े हैं, हम श्रेष्ठ हैं, हम महान हैं, और होलकर चाहते थे कि होलकर बड़े हैं, होलकर की पावर ज्यादा है। तो सिंधिया और होलकर के बीच में यहाँ पर थोड़ा सा बैटल चल रहा था, वॉर चल रही थी। तो सिंधिया का हेल्प किसने किया? बाजीराव सेकंड ने किया। और बाजीराव सेकंड और सिंधिया की कंबाइंड फोर्स ने, बाजीराव सेकंड और सिंधिया की कंबाइंड फोर्स ने अटैक कर दिया किस पे? होलकर्स पे। यशवंतराव होलकर पे अटैक कर दिया। ओके, कोई दिक्कत नहीं, होलकर्स तो बहुत स्ट्रांग थे। तो होलकर्स ने, यशवंतराव होलकर की आर्मी ने, ये जो बाजीराव सेकंड और सिंधिया की कंबाइंड आर्मी है ना, उनको बहुत बुरी तरीके से हरा दिया, डिफीट कर दिया, डिफीट कर दिया, ठीक है, डिफीट कर दिया। जब डिफीट कर दिया तो बाजीराव सेकंड जो थे वो भाग के चले गए, भाग गए। जैसे इनके पिताजी राघोबा भागे थे सूरत, याद आया, वैसे ही ये भी भाग गए बाजीराव सेकंड और ये चले गए भसीन। कहाँ चले गए ये? भसीन चले गए। और यशवंत राव होलकर ने क्या किया? यशवंत राव होलकर ने यहाँ पर अगला पेशवा किसको बना दिया? अमृत राव के बेटे को, अमृत राव के बेटे को अगला पेशवा बना दिया, ठीक है। अगला पेशवा किसे बना दिया? अमृत राव के बेटे को। अमृत राव जो है बेसिकली रघुनाथ राव या राघोबा के एडॉप्टेड सन है, एडॉप्टेड सन है। इनके बेटे को जो है वो अगला पेशवा यहाँ पे बना दिया यशवंत राव होलकर ने। और बाजीराव सेकेंड जो थे वो भागकर चले गए कहाँ पर? भसीन चले गए। क्लियर हो गए इतनी चीजें। तो इस तरीके से होलकर की पावर यहाँ पे निकल कर आती है सामने। और बाजीराव सेकंड जाते हैं भसीन और वहां पे मिलते हैं वेलिजली से, क्योंकि जब सेकंड Anglo Maratha war हो रहा है उस समय जो गवर्नर है वो है लॉर्ड वेलिजली, है ना। और वेलिजली ही हमारे देश में सब्सिडरी अलायंस, सब्सिडरी अलायंस मतलब सहायक संधि लेकर आया था।
सहायक संधि या सब्सिडी अलायंस लेकर आया था और पेशवा बाजीराव सेकंड जो है वो वेलेजली के पास गए। अब वेलेजली के पास गए तो यहाँ पर ट्रिटी होती है treaty of Bassein sign. Treaty of Bassein जो है वो 1802 में साइन होती है। 1802 में Treaty of Bassein साइन की जाती है। अब Treaty of Bassein की क्या कंडीशंस थी वो मैं आपको बताती हूँ। देखिएगा, Treaty of Bassein में ये कहा गया बाजीराव सेकंड को, ये, ये तो वापस से पेशवा बनना चाहता है, अपना वापस से अपने पुणे की गद्दी को चाहता है। तो यहाँ पे ब्रिटिशर्स ने कहा कि ठीक है, हम आपकी मदद करेंगे, हम आपकी मदद करेंगे, लेकिन आप ये जो सब्सिडी अलायंस है इस पे साइन कर दो। सब्सिडी अलायंस पे साइन कर दो मतलब हमारे 6000 की जो ट्रूप है वो आपके मराठा, आपकी जो पूना का रीजन है ना, वहाँ पे हमारी 6000 की ट्रूप रहेगी, ठीक है। इसके अलावा कहा कि आप जो चौथ वगैरह वसूल करते हैं, जो हैदराबाद के निज़ाम है ना, हैदराबाद के निज़ाम के साथ आप चौथ वसूलने का काम नहीं करेंगे, ठीक है। इसके अलावा नर्मदा और तापी के, ताप्ती रिवर, नर्मदा और ताप्ती के बीच का जो कुछ टेरिटरीज है वो आप हमें दे दो। तो बाजीराव सेकंड ने बोला कि ठीक है, नर्मदा और ताप्ती के बीच की जो टेरिटरी है वो आप ले लो, निज़ाम के साथ हम चौथ वसूल नहीं करेंगे। जो गायकवाड़ थे वो ब्रिटिशर्स के सपोर्टर थे, हम गायकवाड़ के साथ भी कोई लड़ाई नहीं करेंगे, हम आपकी सब्सिडी अलायंस पे साइन करते हैं, आपकी 6000 की ट्रूप जो है वो हमारे आ, मतलब हमारे पूना में रहेगी, ठीक है, हमारे पूना में वो 6000 की फोर्सेस यहाँ पर रहेगी, बस बदले में आप हमें पेशवा बना दो। इतनी चीज़ें यहाँ पे Treaty of Bassein में साइन की गई। Treaty of Bassein की पूरी कंडीशंस यहाँ पे मेंशन है, ठीक है, पूरी कंडीशन यहाँ पे मेंशन है, जिसमें लिखा है कि south of river Tapti territory lie between the Narmada and the Tapi, few territory near the river Tungabhadra and Gujarat were ceded to the British East India Company, जहां से उनको 26 लाख रुपए का रेवेन्यू जनरेट होता था। गायकवाड़ और निज़ाम जो है वो कंपनी के फेवर में काम करते थे और उनसे चौथ वगैरह लेने के लिए मना कर दिया था। इसके अलावा बोला गया था कि आप कोई भी फॉरेन पॉलिसी बनाते हैं तो हमारे कंसेंट के बिना आप किसी भी ट्रिटी पे, किसी भी संधि पे साइन नहीं करेंगे, किसी के साथ हमारे कंसेंट के बिना आप किसी के साथ बैटल नहीं लड़ेंगे। ये सारी कंडीशन जो है वो Treaty of Bassein में कही गई थी। तो ये जो Treaty of Bassein 1802 में बाजीराव सेकंड ने साइन की थी, ये बहुत ही ह्यूमिलेटिंग थी, मतलब मराठाओं के लिए बहुत ही अपमानजनक थी कि यार ये क्या बात हुई, मतलब एक पपेट बन गए हो आप, एक पपेट की तरह काम कर रहे हो कि आपकी टेरिटरी में ब्रिटिशर्स की आर्मी है, आप हर काम ब्रिटिशर्स की परमिशन से कर रहे हो, कोई फॉरेन रिलेशन बनाना है तो आप ब्रिटिशर्स की परमिशन ले रहे हो, कोई संधि साइन करनी है तो आप ब्रिटिशर्स की परमिशन ले रहे हो, आप तो एक पपेट हो, एक तो कठपुतली हो, और ऐसे कठपुतली पेशवा का क्या मतलब है, ऐसे कठपुतली पेशवा का क्या मतलब है। तो बाकी जो थे ना होलकर, सिंधिया, ये काफी नाराज हुए कि भाई हम तो एक्सेप्ट नहीं करते Treaty of Bassein को। और यहीं से फिर शुरुआत होती है सेकेंड Anglo Maratha War की, क्योंकि सिंधिया और भोसले ने एक्सेप्ट नहीं किया था इस Treaty of Bassein को। इसके बाद सेकेंड Anglo Maratha War की शुरुआत 1803 में होती है, 1803 में ये बैटल लड़ी जाती है। तो यहाँ पे जो आर्थर वेलेजली है ये अपनी कंबाइंड फोर्स को भेजता है, अपनी आर्मी को भेजता है against the Scindia and Bhonsle, और सिंधिया और भोसले की यहाँ पे हार हो जाती है और फोर्सफुली सिंधिया और भोसले को यहाँ पे सब्सिडी अलायंस साइन करने के लिए मना लिया जाता है। और फिर 1804 में वेलेजली अपनी आर्मी को भेजता है अगेंस्ट होलकर, और होलकर्स की भी यहाँ पे हार होती है 1804 में, और 1804 में फिर होलकर्स भी जो है वो सब्सिडी अलायंस को साइन करने के लिए मजबूर हो जाते हैं। तो यहाँ पे तीन अलग-अलग ट्रिटी साइन हो रही हैं। एक ट्रिटी हो रही है सिंधियाज के साथ साइन 1803 में। इस ट्रिटी को आप ट्रिटी ऑफ सुरजी अंजन गांव कहते हैं। इस ट्रिटी को ट्रिटी ऑफ सुरजी अंजन गांव कहते हैं। और सिंधियाज की यहाँ पे हार होती है और सिंधियाज भी जो है वो सब्सिडी अलायंस को एक्सेप्ट कर लेते हैं। फिर भोसले, भोसलों के साथ यहाँ पे ट्रिटी ऑफ देवगढ़, देवगांव साइन होती है। ट्रिटी ऑफ देवगांव 1803 में साइन हो रही है और इसमें भी भोसले जो है वो सब्सिडी अलायंस को एक्सेप्ट कर रहे हैं। फिर ट्रिटी ऑफ राजघाट, इसको याद रखना, ये क्वेश्चन पूछा गया है। ट्रिटी ऑफ राजघाट 1805 में साइन होती है होलकर्स के साथ, और होलकर्स भी अब जो हैं वो सब्सिडी अलायंस को ज्वाइन कर लेते हैं। तो धीरे धीरे होलकर्स हो गए, पेशवा हो गए, गायकवाड़, सिंधिया, सभी लोगों ने जो ट्रिटी साइन कर ली, सब्सिडी अलायंस को ज्वाइन कर लिया है। और जब सब्सिडी अलायंस को ज्वाइन कर लिया तो आप देख सकते हैं कि ब्रिटिशर्स की पावर यहाँ पे कितनी ज़्यादा हो गई है। ब्रिटिशर्स की पावर कितनी ज़्यादा हो गई क्योंकि मराठा एम्पायर उस समय का सबसे बड़ा एम्पायर था और उसके भी आपने सरदारों के साथ सब्सिडी अलायंस बना ली है, मतलब उनकी टेरिटरी में आपकी आर्मी अब रह रही है। तो ये पेश, यहाँ पे पेशवाओं की ये बहुत बड़ी हार थी और यहाँ से मराठा एम्पायर का पतन होना शुरू हो गया और ये ब्रिटिशर्स की सबसे बड़ी जीत थी। ठीक है, तो इस तरीके से ये सेकेंड Anglo Maratha War यहाँ पर खत्म होता है। अब कहानी शुरू होती है थर्ड Anglo Maratha War के बारे में। अभी थर्ड Anglo Maratha War सब कुछ तो ठीक हो गया है, आपने उनकी टेरिटरी भी ले ली है, सब्सिडी अलायंस भी साइन कर ली है, वो किसी के साथ फॉरेन रिलेशन भी नहीं बनाएंगे। अब प्रॉब्लम कहाँ आ गई? अब प्रॉब्लम आ गई पिंडारियों की। अभी पिंडारी कौन थे? तो पिंडारी बेसिकली किसी एक धर्म विशेष के नहीं थे, हिंदू भी थे, मुस्लिम्स भी थे, अफगान्स भी थे। ये लोग क्या करते थे, पिंडारीज जो थे वो एक तरीके से मराठा सोल्जर्स ही थे। जब मराठा लोग थे अलग-अलग टेरिटरी पे हमला करते थे या अटैक करते थे, वॉर पे जाते थे, तो पिंडारियों के साथ ट्रिटी साइन करते थे और पिंडारियों को अपनी सेना में भर्ती करते थे और पिंडारी उनके साथ लड़ते थे मराठाओं के साथ। और जिस टेरिटरी को मराठा जीतते थे उसमें लूटपाट करने का अधिकार मराठाओं ने दे रखा था, तो पिंडारी बेसिकली लूटमार करने का काम करते थे। अब हुआ क्या था, यहाँ पर मराठाओं ने तो सब्सिडरी अलायंस साइन करके रखी है, मतलब अब मराठा किसी और टेरिटरी पे अटैक नहीं करेंगे, कोई वॉर नहीं लड़ेंगे, तो ये जो पिंडारी थे वो बेसिकली बेरोजगार हो गए। पिंडारीज जो हो गए वो बेरोजगार हो गए क्योंकि वो मराठाओं के साथ लड़ाई पे जाते थे, जिससे लूटमार का पैसा उनको मिलता था और अपना सर्वाइवल वो देखते थे। लेकिन जब मराठाओं ने अटैक करना ही बंद कर दिया तो पिंडारी यहाँ पे बेरोजगार हो गए। तो पिंडारियों ने क्या किया, जो ब्रिटिश टेरिटरी थी उस पर हमला करना शुरू किया, वहां पे लूटपाट मटाना, मचाना शुरू की। तो यहाँ पर, यहाँ पर अब ब्रिटिशर्स ने सोचा अब पिंडारियों का तो खात्मा करना पड़ेगा, पिंडारियों का खात्मा करना पड़ेगा। तो ब्रिटिशर्स ने एक कैंपेन शुरू किया, एंटी पिंडारी कैंपेन।
एंटी पिंडारी कैंपेन ब्रिटिशर्स ने शुरू किया और वहां पे मराठाओं को बोला कि आप भी हमारा सपोर्ट करो पिंडारियों को खत्म करने में। तो मराठाओं ने बोला यार ये तो मुझे सही नहीं लग रहा है, क्योंकि कहीं ना कहीं तो पिंडारियों के साथ हमारा कोई ना कोई कनेक्शन है, अटैचमेंट है, हमारे साथ हर एक बैटल में, हर एक वॉर में लड़ने के लिए पिंडारी गए हैं, तो हम इस एंटी, अ, पिंडारी कैंपेन में आपका सपोर्ट नहीं करेंगे। तो ब्रिटिशर्स ने सोचा ओके ओके ओके, हम आपको बाद में निपटेंगे, पहले हम इन पिंडारियों से निपट लें, फिर हम आपको बाद में देख लेंगे। तो यहाँ पे एंटी पिंडारी कैंपेन जो था, पिंडारी वॉर सक्सेसफुल रही और पिंडारियों का दमन कर दिया गया, पिंडारियों का दमन कर दिया गया। तो पिंडारी तो यहाँ पे खत्म हो गए, ठीक है, पिंडारी यहाँ पे खत्म हो गए, क्योंकि पिंडारी जो थे वो निज़ाम, कर्नाटक रीजन, मालाबार रीजन और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का जो रीजन था ना, वहां पर अटैक करते थे, वहां पे लूट करते थे। तो एंटी पिंडारी कैंपेन खत्म हुआ और ये कैंपेन लॉर्ड हेस्टिंग के समय हुआ था, क्योंकि जब थर्ड Anglo Maratha war हो रहा है तो लॉर्ड हेस्टिंग है। क्या हो गया, पहला Anglo Maratha war के समय कौन था, वॉरेन हेस्टिंग था। सेकंड Anglo Maratha war के समय कौन था, वेलेजली था, और थर्ड नंबर पे हेस्टिंग है। तो ये तीनों गवर्नर्स भी आपको याद रखने अलग-अलग बैटल के समय। तो पिंडारियों का खात्मा हो गया, पिंडारियों का यहाँ पे खात्मा हो गया, लेकिन पिंडारियों का खात्मा करने में मराठाओं ने मदद नहीं की। इस बात से हेस्टिंग बड़ा नाराज हुआ कि हमने एक तो आपके साथ अलायंस बनाया है और ऊपर से आप हमारी मदद नहीं कर रहे हो पिंडारियों को मारने में, और यहीं से शुरू होता है अब थर्ड Anglo Maratha war. इसी से शुरू होता है थर्ड Anglo Maratha war. और थर्ड Anglo Maratha war का जो रिजल्ट था ना, वो बहुत ही डेंजरस था। डेंजरस ऐसा था कि पेशवाशिप को खत्म ही कर दिया गया। जो पेशवाई थी ना, पेशवाशिप, उसको खत्म ही कर दिया गया 1818 में, 1818 में पेशवाई को खत्म कर दिया गया। और जो पेशवा थे ना, पेशवा को बिठूर, कानपुर के निकट बिठूर भेज दिया गया पेंशन पे, ठीक है ना। और मराठा एम्पायर इस तरीके से थर्ड Anglo Maratha war के बाद खत्म हुआ। अब ये जो थर्ड Anglo Maratha war है ना, इसमें कई सारी बैटल्स लड़ी गई। एक तो पिंडारी वॉर है जिसके ऊपर अभी मैंने चर्चा करी। पिंडारी वॉर के अलावा battle of Sitalbarli, battle of Mahidpur और बैटल ऑफ खड़गी। अभी मैं बताऊंगी जैसे कि बैटल ऑफ महिदपुर होलकर्स के साथ लड़ी गई है ना, ऐसे अलग-अलग बैटल लड़ी गई। Battle of Sitalbarli, battle of Mahidpur और बैटल ऑफ खड़गी, तो ये तीनों बैटल जो है वो थर्ड Anglo Maratha war के अंतर्गत ही लड़ी गई थी, इस बात को याद रखना है। तो रिजल्ट क्या हुआ, तीन अलग-अलग बैटल लड़ी गई, होलकर्स के साथ लड़ी गई, सिंधियास के साथ लड़ी गई, ठीक है ना, और पेशवा के साथ लड़ी गई। तो ये तीनों बैटल ये लोग हार गए, और जब तीनों बैटल ये लोग हार गए तो अलग-अलग इनके साथ संधियां हुई, ट्रिटी साइन हुई। तो treaty of Gwalior, treaty of Gwalior जो है वो 1817 में साइन हुई between the Scindia and Britishers. Scindia और ब्रिटिशर्स के बीच में ट्रिटी साइन हुई और इसमें बोला गया कि अब आप आगे से अब कोई बैटल में इन्वॉल्व नहीं होगे। As per the treaty Scindia gave up Rajasthan to the Britishers. तो राजस्थान भी, राजस्थान का एक बहुत बड़ा हिस्सा जो है वो ब्रिटिशर्स के हाथ लगा, लेकिन राजपुताना जो था वो प्रिंसली स्टेट बना रहा। Treaty of Mandsaur, treaty of Mandsaur जो है यहाँ पर होलकर के साथ साइन हो रही है और होलकर के साथ 1818 में ट्रिटी ऑफ मंदसौर साइन की गई, ठीक है।
पेशवा ने भी सरेंडर कर दिया 1818 में और उसके बाद पेशवाई को ख़त्म कर दिया गया और कानपुर के निकट बिठूर में इनको भेज दिया गया और पेशवा का जो रीज़न है वो बॉम्बे प्रेसिडेंसी का हिस्सा बना लिया गया, ठीक है। और जब पेशवा के बाद उनके जो बेटे होते हैं नाना साहेब, और नाना साहेब जब पेशवा बनते हैं तो पेशवा मानने से मना कर देते हैं ब्रिटिशर्स, क्योंकि नाना साहेब इनके एडॉप्टेड चाइल्ड होते हैं, गोद लिए हुए बेटे होते हैं, तो नाना साहेब को पेशवा मा-, मानने से बना, मना कर देते हैं आगे जाके ब्रिटिशर्स, और पेंशन देना भी बंद कर देते हैं। और नाना साहब की जब पेंशन बंद हो जाती है तो उसके बाद वो 1857 के रिवॉल्ट में पार्टिसिपेट करते हैं कानपुर से। तो इस तरीके से म-, मराठा एम्पायर यहाँ पे खात्मा होता है इन तीन बैटल्स के बाद। चलो इन तीनों बैटल्स को हम अब समराइज करते हैं। तो देखो फर्स्ट Anglo Maratha War 1775 से 1782 के बीच में लड़ी जाती है, ठीक है। इस समय पेशवा जो होते हैं वो माधवराव पेशवा सेकंड होते हैं। माधवराव पेशवा सेकंड और ब्रिटि-, अ, के और ब्रिटिशर्स के बीच में लड़ाई होती है और ब्रिटिशर्स को सपोर्ट कौन करता है? राघोबा, ठीक है। यहाँ पे जो ट्रिटी साइन होती है वो सालबाई के एग्रीमेंट होता है, सालबाई की संधि होती है 1782 में, ये बात हमें पता चल चुकी है। सेकंड Anglo Maratha War, जैसे कि फर्स्ट Anglo Maratha War की शुरुआत कहाँ से होती है? ट्रिटी ऑफ सूरत से होती है। ट्रिटी ऑफ सूरत से इस बैटल की शुरुआत होती है। वैसे ही सेंग-, सेकंड नंबर की Anglo Maratha War की शुरुआत ट्रिटी of Bassein से होती है 1802 में, और म-, मराठा वार की शुरुआत 1803 से 1805 के बीच में होती है। इसमें एक तरफ होलकर, भोसले, सिंधिया और राजा ऑफ भरतपुर है, और दूसरी तरफ कौन है? पेशवा बाजीराव सेकेंड और ब्रिटिशर्स हैं, ठीक है। फिर थर्ड Anglo Maratha War 1817 से 1818 के बीच में होती है। इसके बीच में यहाँ पे ट्रिटी ऑफ पूना भी साइन होती है। ट्रिटी ऑफ पूना जो है वो पेशवा बाजीराव सेकंड के साथ होती है, ठीक है। पेशवाई को यहाँ पे खत्म कर दिया जाता है और डिक्लाइन हो जाता है यहाँ पे मराठा एम्पायर। ये समराइज है, आप यहाँ पे समरी को देख सकते हैं। तो ये था हमारा Anglo Maratha War. I think आपको सारी की सारी पिक्चर थोड़ा सा क्लियर हुआ होगा। अब एक बार जब आप रिवाइज करोगे ना तो सारे नाम आपको ऑटोमेटिकली याद हो जाएँगे, बस आप सीक्वेंस थोड़ा सा याद रखेंगे तो ज़्यादा आसान होगा आप लोगों के लिए। क्लियर है? तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में हम एंग्लो मैसूर वॉर के बारे में डिस्कशन करेंगे, चारों बैटल के बारे में, चारों संधियों के बारे में, गवर्नर के बारे में, सारा कुछ हम अगले, अ, अगले वीडियो में देखेंगे। यहाँ पर याद रखना है फर्स्ट बैटल के समय वॉरेन हेस्टिंग है, वॉरेन हेस्टिंग है। सेकेंड बैटल के समय है आपके वेलिजली, आपके, अ, वेलिजली यहाँ पर है, और थर्ड बैटल के समय है हेस्टिंग। तो ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care and bye bye.